Hello to everyone, welcome back in brightaavishkar. Dear friends, I am your friend Rakesh, writer of 9 books. As you all know that dear friends, I have started online Smart Course for you all, where I have uploaded more than 15 plus videos. Dear friends, in previous video we had studied about part third of narration, जिसके अंदर हमने ये देखा था कि किसी भी Direct Narration के अंदर अगर डबल इंटरोगेटिव सेंटेंस हो तो किस तरीके से उसको हम indirect Narration के अंदर कन्वर्ट करते हैं। डियर फ्रेंड्स, आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा अमेजिंग बेनिफिशियल होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर किस तरीके से tensechart और timechart का narration के अंदर यूज करते हैं वो आज हम सीखने वाले हैं। जी हाँ डियर फ्रेंड्स, और इसके साथ साथ हम आज part first, part second, part third की रिवीजन भी करेंगे और उन्हीं से रिलेट करते हुए पार्ट फोर के अंदर भी कुछ EXAMPLES देखेंगे। Dear friends, without delay let's get started और टुडेज वीडियो। जी हाँ दोस्तों, जिस तरीके से पार्ट फर्स्ट के अंदर आपने अफर्मेटिव सेंटेंस और नेगेटिव सेंटेंस को Direct Narration से इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करने के लिए आपने ये वाली ट्रिक यूज करी थी। I hope आप सभी ने इसके नोट्स अच्छे तरीके से बना लिए होंगे। उसके बाद पार्ट सेकंड के अंदर हमने ये देखा था कि किस तरीके से इंटरोगेटिव सेंटेंसेस को या इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंसेस को Direct Narration से indirect Narration के अंदर कन्वर्ट किया जाता है। उसके लिए हमने ये वाली ट्रिक यूज करी थी। उसके बाद प्रीवियस वीडियो हमने देखा था कि किस तरीके से Direct Narrations indirect Narrations में कन्वर्ट किए जाते हैं जब यहाँ पे रिपोर्टेड स्पीच हमारी किस में हो, डबल इंटरोगेटिव सेंटेंस के अंदर हो। तो उसके लिए हमने डब्ल्यू एच फैमिली के बारे में भी देखा था, किस तरीके से हम डब्ल्यू एच फैमिली का यूज करते हैं। उसके लिए आपने ये वाली ट्रिक यूज करी थी और आई होप डियर फ्रेंड्स आप सभी ने पार्ट थर्ड तक narration के अच्छे तरीके से नोट्स बना लिए होंगे। उसके बाद सन रूल मैंने आपको शुरू में इंट्रोडक्टिव वीडियो में पढ़ाया था, वीडियोज़ के अंदर ये भी बताया था कि आप इसके नोट्स बना लें। I hope आपने ये अच्छे तरीके से बना लिया होगा। उसके बाद मैंने आपको PRONOUN फैमिली के बारे में भी बताया था और इसका यूज भी हमारे एक पार्ट के अंदर करते आए। I hope इसके भी आपने अच्छे तरीके से नोट्स और इंप्लीमेंटेशन करना इसके लिए इसका आप सीख गए होंगे। डियर फ्रेंड्स, प्रीवियस वीडियो के अंदर मैंने आपको कुछ क्वेश्चंस दिए थे, कुछ EXAMPLES दी थी जो आपको जिनके आंसर लिखने थे, आंसर देने थे। आई होप डियर फ्रेंड्स आपने, अ, अच्छे तरीके से उन आंसर्स को लिखा भी है और कुछ स्टूडेंट्स ने तो आंसर भेजे भी थे जिनके, अ, जिनके EXAMPLES यानी आंसर के अंदर गलतियां थी, मिस्टेक्स थी, मैंने उनको बताया भी था। अदरवाइज डियर फ्रेंड्स आप स्क्रीन को पॉज करें, क्रॉस चेक करें, एक बार देखें, उसके बाद अगर आपने नहीं लिखा तो इनके आंसर लिख दें। डियर फ्रेंड्स, आज की हमारी इस वीडियो का जो मेन मोटिव है वो पार्ट फोर्थ है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आज की इस वीडियो के अंदर मैंने शुरू में यही बताया था कि narration के अंदर किस तरीके से tensechart और timechart का यूज करते हैं वो देखने वाले हैं। डियर फ्रेंड्स, सबसे पहले आप विदाउट डिले ये जो ट्रिक आपके सामने है उसको लिख लें। अब किस तरीके से आज तक हम हर एक वीडियो के अंदर ये बात करते आ रहे थे कि सेज टू को हमने सबसे पहले टेल्स के अंदर कन्वर्ट करा, दूसरी वीडियो के अंदर हमने जब देखा इंटरोगेटिव देखा तो उसके अंदर हमने सेज टू को हमने आस्क्ड के अंदर कन्वर्ट करा था और थर्ड वीडियो के अंदर सेज टू को भी हमने आस्क्स के अंदर ही कन्वर्ट करा था। लेकिन आज जो पार्ट फोर है इस वीडियो के अंदर हम पास्ट के बारे में बात करें, यानी यहाँ पे जो हमारी रिपोर्टिंग स्पीच है वो पास्ट के अंदर होगी। क्यों होती है ये रीजन भी मैं आपको बताऊंगा।
सबसे पहले इस ट्रिक को लिख लें। सेड टू को या तो हम टोल्ड में कन्वर्ट करेंगे या आस्क्ड में कन्वर्ट करेंगे जब हम डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे। उसके बाद इन्वर्टेड कॉमास, पहली वीडियो के अंदर आपने देखा था कि दैट के अंदर इन्वर्टेड कॉमास को, अ, चेंज किया जाता है, कन्वर्ट किया जाता है जब हम एफर्मेटिव नेगेटिव सेंटेंसेस की बात करते हैं। उसके बाद सेकंड पार्ट के अंदर आपने देखा था जब भी आप इंटरोगेटिव या इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस की बात करते हैं, इन्वर्टेड कॉमास को आप इफ के अंदर कन्वर्ट करते हैं इनडायरेक्ट के अंदर। उसके बाद पार्ट थर्ड प्रीवियस वीडियो के अंदर आपने देखा था कि किस तरीके से डबल इंटरोगेटिव जो डब्ल्यू एच फैमिली के यूज से ही बनती है उसको किस तरीके से यूज करते हैं, आपने ये भी देखा था। उसके बाद इंटरोगेटिव को सबसे पहले अगर इंटरोगेटिव को सेंटेंस किसी एग्जाम्पल में है तो उसको सबसे पहले अफर्मेटिव बनाओ, उसके बाद सन रूल को अप्लाई करके ही शी दे में से कोई भी सब्जेक्ट आप इसके साथ लगा सकते हैं जो उसके सन रूल के मुताबिक आता है। उसके बाद आज की इस वीडियो के अंदर टाइम चार्ट का एडिशन हुआ है और tensechart का एडिशन हुआ है। अब टाइम चार्ट tensechart किस तरीके से यूज होंगे, इसी के साथ हम पार्ट फर्स्ट की एग्जाम्पल के साथ उसको पार्ट फोर्थ की एग्जाम्पल से रिलेट करेंगे, उसी तरीके से पार्ट सेकंड को पार्ट फोर्थ की एग्जाम्पल से, अ, रिलेट करेंगे और पार्ट थर्ड की जो एग्जाम्पल थी उसी को हम पार्ट फोर्थ की एग्जाम्पल से रिलेट करेंगे। सो डियर फ्रेंड्स, सबसे पहले आप tensechart को अच्छे तरीके से बना लें। देखो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, अगर डायरेक्ट के अंदर डू और डज हो तो वो इनडायरेक्ट के अंदर डू जो डज होगा वो किसमें कन्वर्ट होगा, डिड में होगा। अगर डायरेक्ट के अंदर इज एम आर हो वो वॉज वर में कन्वर्ट होगा। अगर डायरेक्ट में हैज है वो तो वो इनडायरेक्ट के अंदर हैड में कन्वर्ट होगा। यहां पे अगर डायरेक्ट के अंदर हैज या हैव बीन हो, इन हैज बीन या हैव बीन हो तो वो इनडायरेक्ट के अंदर हैड बीन में कन्वर्ट होगा। अगर इनडायरेक्ट के अंदर यानी डायरेक्ट के अंदर अगर डिड हो, किसी भी ReportedSpeech के अंदर अगर डिड हो तो वो यहां पे इनडायरेक्ट के अंदर किस तरीके से कन्वर्ट होगा, did had में कन्वर्ट होगा। अगर डायरेक्ट के अंदर ReportedSpeech के अंदर अगर वॉज और वर का यूज हो तो इनडायरेक्ट के अंदर हैड बीन में यूज होगा, हैड बीन में कन्वर्ट होगा। उसके बाद अगर डायरेक्ट में अगर हैड हो तो वो हैड में ही रहता है। अगर डायरेक्ट के अंदर हैड बीन हो तो इनडायरेक्ट में भी हैड बीन ही रहेगा। अगर डायरेक्ट के अंदर आप किसी भी ReportedSpeech के अंदर शेल का यूज करते हैं तो इनडायरेक्ट बनाते वक्त उसको शुड में कन्वर्ट करेंगे। अगर डायरेक्ट के अंदर कैन है इनडायरेक्ट में कुड लगेगा। अगर डायरेक्ट के अंदर मे है तो इनडायरेक्ट के अंदर माइट लगेगा। अगर डायरेक्ट के अंदर मस्ट है तो इनडायरेक्ट को बनाते वक्त आप हैड टू का यूज करेंगे। कब यूज करेंगे? जब आप tensechart और टाइम चार्ट का यूज करें। उसके बाद अब देखते हैं टाइम चार्ट। हमारा सेकंड टेबल जो है वो टाइम चार्ट का है। अब देखो यहाँ पे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट में किस तरीके से टाइम चार्ट की कन्वर्जन की जाती है, कन्वर्ट किया जाता है। अगर डायरेक्ट के अंदर किसी सेंटेंस के अंदर दिस हो तो उसको आप इनडायरेक्ट में दैट में कन्वर्ट करेंगे। अगर किसी, आ, डायरेक्ट के अंदर दीज हो टाइम चार्ट के अंदर तो उसको आप दोज में कन्वर्ट करेंगे। हियर को आप दियर में कन्वर्ट करेंगे। नाउ को आप देन में कन्वर्ट करेंगे। टुडे को आप दैट डे में कन्वर्ट करेंगे। टू नाइट को आप दैट नाइट में कन्वर्ट करेंगे। कम को गो में करेंगे। उसके बाद अगो को आप बिफोर में करेंगे। दस को आप सो में करेंगे। हीदर को आप थीदर में कन्वर्ट करेंगे। टुमारो को आप द नेक्स्ट डे में कन्वर्ट करेंगे।
येस्टरडे को द प्रीवियस डे के अंदर कन्वर्ट करेंगे, लास्ट को आप प्रीवियस में कन्वर्ट करेंगे, डे आफ्टर टुमारो को आप करेंगे the day after next day. यानी डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में बदलने के लिए किस तरीके से टाइम चार्ट का यूज होगा वो मैं एग्जांपल में आपको समझा दूंगा। लेकिन अगर भी अभी तक आपने टाइम और tensechart को अच्छे तरीके से नहीं लिखा, नहीं बनाया, तो आप प्लीज एक बार टाइम चार्ट और tensechart को अच्छे तरीके से बना लें, क्योंकि EXAMPLES के अंदर इसका बहुत ज्यादा यूज होगा। और आज इस वीडियो के अंदर यही देखना है किस तरीके से हम टाइम चार्ट और tensechart का यूज करते हैं। डियर फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको यह बता दूं कि अगर आपके माइंड में ये क्वेश्चन है कि किस तरीके से सर tensechart और टाइम चार्ट का यूज किया जाता है और कहां किया जाता है और कब किया जाता है और कैसे किया जाता है, where, when and how to use tensechart and time chart in narration, यानी tensechart और टाइम चार्ट किस तरीके से narration के अंदर यूज किया जाता है, तो आप एक बार दो नोट में आपको दे रहा हूं, इसको नोट को अच्छे तरीके से पढ़ें, समझें और मेरी बात को सुनते रहें। देखो, नोट फर्स्ट ये कहता है कि टेंस और टाइम चार्ट कभी भी प्रेजेंट और फ्यूचर रिपोर्ट के अंदर यूज नहीं हो रहे हैं। अब रिपोर्ट क्या है, जो जिसको हम कहते हैं रिपोर्टिंग स्पीच कहते हैं, यानी शुरू में जैसे हमने एग्जांपल है राम सेज टू हर, ये यहां पे आपकी क्या है, ये यहां पे आपकी रिपोर्टिंग स्पीच है। लेकिन टाइम चार्ट और tensechart का कभी भी प्रेजेंट रिपोर्ट के अंदर और फ्यूचर रिपोर्ट के अंदर हम इसका यूज नहीं करते। यानी राम सेज टू हर, तो सेज यहां पे प्रेजेंट रिपोर्ट है, इसीलिए हम इसका यूज इसके अंदर नहीं करेंगे। अगर यहां पे होता Ram will say to her, तो इसके अंदर भी हम tensechart का या टाइम चार्ट का यूज नहीं करते। Ram is saying to her, ये भी प्रेजेंट है, तो इसके अंदर भी हम टाइम और tensechart का यूज नहीं करेंगे। Ram has been saying to her, तो ये कौन सा टेंस आ गया, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, तो इसके अंदर भी हम tensechart और टाइम चार्ट का यूज नहीं करेंगे। अब कहां करेंगे ये आप देखें, जो आपका नोट सेकंड है इसके अंदर आप देखें, यानी where, when and how to use tensechart and time chart in narration. जब भी कभी आपका जो रिपोर्ट हो वो हमेशा पास्ट में हो, तभी आप टेंस और टाइम चार्ट का यूज करते हैं। जैसे राम सेज टू हर, तो इसके अंदर नहीं होगा, लेकिन अगर होता राम सेड टू हर, तो यहां पे रिपोर्ट किसमें थी, पास्ट में थी। और जब भी आपकी रिपोर्ट पास्ट में हो, आंख कान बंद करके वहां पे आप tensechart और टाइम चार्ट का यूज कर सकते हैं। Ram was saying to her, ये यहां पे पास्ट रिपोर्ट है, इसके अंदर आप tensechart timechart का यूज कर सकते हैं। Ram had been saying to her, past perfect continuous tense, इसके अंदर भी आप tensechart timechart का यूज कर सकते हैं। Ram would say to her, तो यहां पे विल की सेकंड फॉर्म वुड, तो वुड यहां पे पास्ट की तरह यूज हो रही है, तो यहां पे भी आप किसका यूज कर सकते हैं, tensechart और टाइम चार्ट का यूज कर सकते हैं। डियर फ्रेंड्स, चलो कुछ EXAMPLES देखते हैं। देखो जिस तरीके से हमने पार्ट फर्स्ट के अंदर ये देखा था कि किस तरीके से सेज को हम टेल्स के अंदर कन्वर्ट करते थे, इन्वर्टेड कॉमास को दैट के अंदर कन्वर्ट करते थे और उसके बाद दूसरी कोई भी चेंजिंग नहीं करते थे। अब पार्ट फर्स्ट को ही कन्वर्ट करेंगे पार्ट फोर के अंदर, लेकिन यहां पे रिपोर्ट के अंदर थोड़ी चेंजिंग करेंगे। जैसे राम सेज टू हर, आप सभी को ये आता है I will not come today, मैंने आपको ये पार्ट फर्स्ट के अंदर बताया था, ये Direct Narration है। अब इसको इनडायरेक्ट के अंदर कन्वर्ट करना है तो आप सिंपल सा पार्ट फर्स्ट को देखें, आपने ये पढ़ा था कि जब भी कभी रिपोर्ट सेज टू के अंदर हो तो उसको आप टेल्स के अंदर कन्वर्ट करते हैं, यानी सेज टू किसके अंदर कन्वर्ट होता है, टेल्स के अंदर। Ram tells her, inverted commas को हटा के आप दैट का यूज करते हैं। उसके बाद आई को सन रूल के मुताबिक चेंज करने, आई यहाँ पे फर्स्ट पर्सन है और फर्स्ट पर्सन हमेशा रिपोर्टिंग स्पीच के सब्जेक्ट से ही कन्वर्ट होता है, उसके, अ, सब्जेक्ट के से ही चेंज होता है। तो यहाँ पे सब्जेक्ट राम है, लड़का है, तो आप इसका ही का यूज करेंगे। दूसरा सेंटेंस सेम रहेगा, ये बनेगा Ram tells her that he will not come today. इस तरीके से देखा, अगर यहाँ पे सेज टू की जगह पार्ट फोर्थ के अंदर हमने सेड टू लिखा, दूसरा सेंटेंस सेम रहा। देखो इसके अंदर कितनी चेंजिंग आती है यहाँ पे। अब Ram said to her, says to की जगह पे मैंने सेड टू लिखा, क्यों लिखा? क्योंकि जब भी आप tensechart और टाइम चार्ट का यूज करते हैं उसके लिए आपको ये नोट जरूरी याद रखना है कि वो जो रिपोर्ट होती है, रिपोर्टिंग स्पीच जो होती है वो हमेशा किस में होनी चाहिए, पास्ट में होनी चाहिए। Ram said to her I will not come today, तो ये आपका डायरेक्ट आ गया। लेकिन अब इसका अगर इनडायरेक्ट बताना हो और उसके अंदर आपको, आपको पता है कि यहाँ पे रिपोर्ट अगर पास्ट में है तो यहाँ पे tensechart और टाइम चार्ट का यूज जरूर होगा। Ram told her, said to को हमने किसमें कन्वर्ट करा, टोल्ड में करा। क्यों करा? क्योंकि यहाँ पे कोई एफर्मेटिव है और नेगेटिव है, इसके लिए आप यहाँ पे टेल्स के अंदर कन्वर्ट करते हैं और टेल की सेकंड फॉर्म टोल्ड होती है। Ram told her, inverted commas को हटा के आप दैट का यूज करेंगे। I will not come today, I यहाँ पे फर्स्ट पर्सन है, first person according to subject change होता है जो रिपोर्टिंग स्पीच के अंदर दिया होता है। तो यहाँ पे राम लड़का है तो ही का यूज करेंगे। अब यहाँ पे आप देख लें एक बार अच्छे तरीके से, आपने जो, अ, tensechart बनाया था उसके अंदर आप देख लें कि यहाँ पे विल का यूज हम किस तरीके से करते हैं। विल का यूज हमेशा वुड के अंदर ही करते हैं। विल का यूज आप किसके अंदर करते हैं, वुड के अंदर ही करते हैं। तो आप यहाँ पे विल की जगह पे आप क्या लिखेंगे, वुड लिखेंगे, और नॉट की जगह नॉट लिखेंगे। कम का आप देखें टाइम चार्ट के अंदर, कम को आपने गो के अंदर लिखा था और टुडे को आपने that day के अंदर लिखा था। तो ये बनेगा Ram told her that he would not go that day. Said to को आप टोल्ड अकॉर्डिंग टू रूल, और इसके पार्ट फोर्थ में हमने देखा भी था। विल को आप वुड में यूज करेंगे। tensechart के अंदर देख ले, अगर मैंने tensechart के अंदर ये नहीं लिखा है तो आप विल को वुड के अंदर कन्वर्ट करना कर दे। गो को कम टाइम चार्ट के मुताबिक। अब पार्ट सेकंड के अंदर देखते हैं। देखो पार्ट सेकंड एक एग्जांपल है, Sangeeta says to teacher may I come in class. तो ये यहाँ पे इंटरोगेटिव सेंटेंस है। ये यहाँ पे कौन सा सेंटेंस है, इंटरोगेटिव सेंटेंस है। और मैंने आपको बताया था जब भी आप इंटरोगेटिव सेंटेंस के Direct Narration को इनडायरेक्ट में बदलते हैं तो इन्वर्टेड कॉमास को हटा के उसकी जगह पे आप इफ का यूज करते हैं और सेज टू को यहाँ पे आप आस्क्स के अंदर कन्वर्ट करते हैं। यहाँ पे Sangeeta says to teacher may I come in class. उसके बाद अगर इसका इनडायरेक्ट बनाना हो तो आप क्या बोलेंगे, संगीता सेकंड पार्ट को याद करें, सेज टू को आप आस्क्स के अंदर कन्वर्ट करते हैं। उसके बाद टीचर की जगह टीचर लिखेंगे, इन्वर्टेड कॉमास को हटा के आप इफ का यूज करेंगे, उसके बाद may I come in class, सबसे पहले इसका अफर्मेटिव बनाए, ये बनेगा I may come in class. I यहाँ पे सब्जेक्ट है, यानी फर्स्ट पर्सन है, first person according to subject change होगा, अकॉर्डिंग टू संगीता यहाँ पे सब्जेक्ट है तो संगीता के मुताबिक ही ये चेंज होगा। तो संगीता लड़की है तो इसके लिए हम शी का यूज करेंगे। उसके बाद मे का मे होगा, कम की कम, और इन क्लास का जो सेम होगा वो यूज होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे पार्ट सेकंड है। लेकिन अगर डियर फ्रेंड्स इसी सेंटेंस को अगर हमें पार्ट फोर्थ के अंदर कन्वर्ट करना हो, जहां पे हम सेज टू यानी ये रिपोर्ट प्रेजेंट में थी, लेकिन जब आप टाइम चार्ट tensechart का यूज करते हैं तो आपकी रिपोर्ट पास्ट में हो जाती है। तो यहां पे संगीता सेज टू नहीं आएगा, अब आएगा Sangeeta said to teacher may I come in class. दूसरा सेम, लेकिन सिर्फ हमने सेज टू को सेड के अंदर कन्वर्ट करा। क्यों करा, मैंने नोट में अंदर नोट आपको अच्छे तरीके से समझा दिए और बता भी दिए थे और एग्जाम्पल भी समझाई थी। अब इसका अगर आपको इनडायरेक्ट बनाना हो, I hope कि आप बना लेंगे। अब देखो यहां पे संगीता के बाद आस्क्ड क्यों आया, आपको पता है कि जब भी इंटरोगेटिव होता है तो आपने देखा था सेज टू को हम आस्क्स के अंदर कन्वर्ट करते हैं और यहां पे सेड टू है, इसीलिए आस्क्स नहीं आएगा, आस्क की सेकंड फॉर्म आस्क्ड आएगा। सेड टू को आप आस्क्ड के अंदर कन्वर्ट करेंगे। उसके बाद टीचर और इन्वर्टेड कॉमास को हटा के आप इफ का यूज करेंगे। क्यों यूज करेंगे, आपने पार्ट फोर्थ के अंदर नहीं, पार्ट फोर्थ के अंदर भी मैंने बताया, उसके बाद आपने पार्ट सेकंड के अंदर ये देखा था। उसके बाद I may come in class, उसको एफर्मेटिव बनाया। उसके बाद सन रूल को अप्लाई करें। आई यहाँ पे फर्स्ट पर्सन है, first person according to subject यानी संगीता के अकॉर्डिंग चेंज होगा तो शी लिखेंगे। उसके बाद मे को हम किसके अंदर कन्वर्ट करते हैं, माइट के अंदर, ये tensechart के अंदर मैंने आपको बताया है। उसके बाद कम को हम गो के अंदर कन्वर्ट करते हैं अकॉर्डिंग टू टाइम चार्ट। उसके बाद इन क्लास, तो दूसरा आप सेम लिखे, ये बनेगा Sangeeta ask teacher if she might go in class. तो ये यहाँ पे आपका इनडायरेक्ट बन गया। डियर फ्रेंड्स, हमने प्रीवियस वीडियो के अंदर देखा था पार्ट थर्ड। अब पार्ट थर्ड को किस तरीके से tensechart और टाइम चार्ट में यूज किया जाता है वो देखें। She says to सूरज, वह लड़की सूरज को कहती है you didn't attend class yesterday, आपने कल क्लास अटेंड नहीं करी थी। तो यहाँ पे किस तरीके से पार्ट थर्ड को बनाएंगे, ये तो आपके लिए चुटकियों का खेल हो गया। आप यहाँ पे बताएंगे she tell Suraj that he didn't attend class yesterday. तो ये आपके लिए सिंपल है, क्यों है आप देख लें रूल को अच्छे तरीके से। पार्ट थर्ड को आपने देखा भी था, उसके अंदर आप पार्ट थर्ड के अंदर आप यहाँ पे why you didn't भी यूज कर सकते हैं, इस तरीके से भी आप इसका यूज कर सकते हैं, you didn't attend class yesterday. तो यहाँ पे अगर आप इसके साथ why you didn't attend class yesterday इसका भी आप यूज कर सकते हैं। अब देखो इसी को अगर हम पार्ट फोर्थ के अंदर कन्वर्ट करेंगे तो she said to सूरज, उस उसने लड़की उस लड़की ने सूरज को कहा you didn't attend class yesterday, you didn't attend class yesterday. तो ये यहाँ पे डायरेक्ट बन गया। उसके बाद यहाँ पे अगर आपको इनडायरेक्ट बनाना हो तो आप सिंपल सा यहाँ पे क्या करेंगे, she told Suraj that he had not. अब यहाँ पे हैड not said to को टोल्ड के अंदर अकॉर्डिंग टू रूल हमने चेंज किया, क्योंकि यहाँ पे सेड टू एफर्मेटिव है तो एफर्मेटिव में आप इस तरीके से ही यूज करेंगे। उसके बाद she told Suraj that he had not attended class the previous day. अब किस तरीके से, अब did not को आपने you did not, you यहाँ पे second person, second person according to object यानी सूरज के मुताबिक चेंज होगा, सूरज लड़का है तो इसलिए आप ही का यूज करेंगे।
Did not को आप हैड नॉट के अंदर कन्वर्ट करेंगे। क्यों? क्योंकि आपने देखा था डायरेक्ट में डिड को हम हैड के अंदर कन्वर्ट करते थे और आप सभी को पता है हैज हैव का सेकंड फॉर्म हैड होती है और उसके बाद हमेशा हम वर्ब की थर्ड फॉर्म, अ, यूज करते हैं। तो यहाँ पे अटेंड फर्स्ट फॉर्म है, अटेंडेड आएगा। क्लास की जगह क्लास। यस्टरडे को हम टाइम चार्ट के अंदर देखें तो यस्टरडे को हम द प्रीवियस डे के अंदर कन्वर्ट करते हैं। तो ये बनेगा she told Suraj that he had not attended class the previous day. तो इस तरीके से हम indirect Narration के अंदर इसका कन्वर्ट करेंगे। डियर फ्रेंड्स, उसके बे-, उसके बाद आप सभी के लिए यहाँ पे एक एग्जाम्पल भी है और एग्जाम्पल के साथ साथ कुछ एग्जाम्पल्स मैंने आपके लिए लाई, ECERCISE लाई है जो पार्ट 4 के ऊपर बेस है। आप सभी इनका टाइम चार्ट और tensechart के अकॉर्डिंग ही बनाएं। She said I have not decided yet. He said to me, he, we watched this movie yesterday. Rahul said to her, I was waiting for you. They said to me, why don't you brush your teeth daily? I said to him, you will participate in competition tomorrow. I hope dear friends, आज का वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल रहा होगा। आप सभी को हर एक एग्जाम्पल समझ भी आ गई होगी। अच्छे तरीके से आप इन वीडियोस को वॉच करा, उसके बाद narration को समझे और ECERCISE को अच्छे तरीके से लिखें और उसके आंसर दें। अगर आप बना दें टेलीग्राम के ऊपर आप भेज सकते हैं, अदरवाइज आप कमेंट बॉक्स के अंदर भी यह सभी के सभी आंसर रख सकते हैं। Thank you very much for your favour, thank you very much. Keep watching my videos because बहुत ज़्यादा हेल्पफुल आई होप आप सभी के लिए हो रही होगी। Don't forget to just put your comment कि आपके लिए ये वीडियोस कैसी, आ, कैसी आपको वीडियोस लग रही हैं और कैसा मटेरियल आप तक पहुंच रहा है, ये ज़रूर आप कमेंट बॉक्स के अंदर मेंशन करें। और dear friends, don't forget to share my videos with your friend, with your dearest and nearest, so that they can also take advantage, benefit from my videos. Thank you very much. Keep supporting and keep helping others. Thank you very much. Jai Hind.